क्या शुभ नाम हुआ?
अभय किशोर आनंद उर्फ गोपाल राय।
आ, किस पंचायत से किस पद के लिए प्रतिनिधित्व करने के लिए आप आए हैं?
अभी तो वर्तमान में निवर्तमान उप प्रमुख हैं चौथम प्रखंड के और वर्तमान में हम मुखिया पद से क्षेत्र संख्या आठ से तेलौच पंचायत से अपनी पुत्र वधू को चुनाव में उतारे हुए हैं।
जी। आ, उनका शुभ नाम क्या है?
सोनाली।
सोनाली जी। <clears throat> तो ये बताएँ कि चूँकि आप लंबी अवधि से इस क्षेत्र में काम कर रहे हैं, समाज सेवा कर रहे हैं, क्षेत्र।
हम बता दें कि जिस समय हम कोई प्रतिनिधि नहीं थे, 89 में 90 में हमने ठेरवा से लेकर के मंडल चौक तक सड़क बनवाने का काम किया। झिलोरिया जो महादलित टोला है उसमें भी कच्ची सड़क से लेकर सोलिंग करवाए। उसके बाद आपको फर्रे से लेकर विश्वनाथ स्थान तक जो बकिया की तरफ जाती थी सड़क, उसमें हम सोलिंग करवाने का काम किया। फकीर टोला जो एक हमारे गांव का सबसे गरीब टोला था फर्रे में, उसमें भी हमने सड़क बनवाने का उस नाइन्टी नब्बे ईस्वी में करवाया। और प्रखंड विकास पदाधिकारी से लेकर के जिला पदाधिकारी से आरजू करके कि मेरा गांव गरीब है, हमें संपर्क सड़क चाहिए और हमें सुविधा चाहिए। हम इधर जो है छः महीने पूर्व माननीय विधायक जी से बात करके, उनसे आग्रह करके, अनुशंसा करके फर्रे से लेकर के भाया बकिया होते हुए तो फिर गढ़िया पक्की सड़क बनवाने का काम किया है। माननीय विधायक से अनुशंसा करवा करके माननीय विधायक इसमें बहुत ज़्यादा रुचि दिखा करके हमारी बातों को अपने विभाग तक, मुख्यमंत्री सड़क तक बनाने का काम में उन्होंने बहुत बड़ा योगदान दिया है। इनके लिए उनको भी हमें अपने तेलौचवासी के तरफ से उनको साधुवाद देते हैं। उनकी कृपा हुई जो हमारे गांव में जो कि बकिया सत्तर साल से सही मायने में कटा हुआ था, मेरा फर्रे का टोला हुआ बकिया, और उनके लिए हमने किया। कुछ हमारे माने गोतिया लैया का ज़मीन था, विवादित था, फिर भी हम लोग ने पैर पकड़ करके उनका काम करवाया कि नहीं सड़क है, उनको भी आवागमन की असुविधा है, हमने करवाया। हम एक टोला है तेलौच में, जहाँ की हमारी निजी ज़मीन थी, हमने बाईस सौ फीट अपनी निजी ज़मीन में बारह फीट चौड़ा सड़क बनवाने का काम किया। एकदम सौ हृदय दिए कि हम आपको सड़क दिए, आप आपको कोई तकलीफ ना, मैं अपने निजी ज़मीन में बनवाया। फिर अभी जो है एक दिक्कत हो रहा है आपको पासवान टोला झिलोरिया, महादलित टोला और यादव टोला को सड़क सुविधा नहीं है, कोई भी संपर्क सड़क से वो नहीं जुड़ा हुआ है, जिसको कि हमने कहा है कि यदि हम
जी जी।
चुनाव में आते हैं, जीत के आते हैं, तो आपकी इस सड़क की समस्या का हम निदान करेंगे। और हम दावे के साथ कहते हैं कि यदि हम चुनाव जीतते हैं तो उनका भी सड़क बनेगा। इसके लिए हम वो लोग भी हमको धन्यवाद दिए कि आपका जीवन भर लोग नाम लेंगे कि आपने अपनी ज़मीन में सड़क बनवा दिया।
और और गढ़िया और तो फिर गढ़िया में एक विवादित ज़मीन है जो कि किसान का ज़मीन है, वह भी कार्य जो है सर्वे हो गया है। भू अर्जन विभाग से, जिला से सर्वे करके सभी किसानों का ज़मीन का जो खाता खसरा है ले करके सीओ साहब के अंदर से जा कर के भू अर्जन विभाग से और वहाँ के राज्य सरकार को भेजा जा चुका है। अविलंब ही 2022 में भी गढ़िया टू तो फिर गढ़िया पक्की सड़क बनना तय है और सभी किसान को सरकार के द्वारा मुआवजा दे करके वह सड़क बनेगी और उसका काम युद्ध स्तर पर आगे पटना तक चला गया है। हमारे आदरणीय डीएम साहब भी आए थे उस सड़क की समस्या के लिए, हम भी मौजूद थे। डीएम साहब बोले कि हम जो है ये सौ और डेढ़ सौ फीट तक हम अपने अधिकार क्षेत्र में बना सकते हैं, लेकिन ये पौने किलोमीटर का लगभग दूरी है इसका, ये बिना भू अर्जन से नहीं होगा। और माननीय डीएम साहब, हमारे जो आदरणीय डीएम साहब हैं, उन, उन उनके प्रयास से सीओ साहब से यहाँ सर्वे करके, यहाँ से ज़मीन नापी करा करके भू अर्जन विभाग से भी ओके हो करके पटना पहुँच गया है। अब पदाधिकारी के स्तर से जो भी देर होगा, लेकिन कार्य वह भी बाईस में बनना है सड़क। और माननीय प्रधानमंत्री का प्रधानमंत्री आवास योजना जो उनकी योजना है कि बाईस तक में हम पूरे गरीब का घर पक्का बनाएँगे, वो लक्ष्य बनेगा और बाईस तक में हमारे पंचायत के सभी गरीब भाई का पक्का का मकान बनेगा। इसमें मेरा योगदान यही होगा कि घर घर जा कर के जो भी गरीब व्यक्ति हैं उनका घर बनवाने का, उनका नाम जोड़ने का काम करवाएँगे और उसमें हमको कहीं कोई दिक्कत नहीं है। हमने सर्वे भी करवा चुका है और जो भी 2010 तक जिनके जो भी गरीब व्यक्ति का घर नहीं बना हुआ है, छत नहीं ढलाई हो सका है, माननीय मुख्यमंत्री घोषणा किए थे कि जो 2010 तक में अपना घर का छत नहीं ढाल सके हैं उनको पचास हज़ार रुपया सरकार के तरफ से दिया जाएगा कि आप अपना घर का ढलाई कर लें, आप छत के बिना नहीं रहेंगे। वह भी कार्य सर्वे हो चुका है, वह भी कार्य होना है और चुनाव के बाद, क्योंकि अभी आचार संहिता है, चुनाव के बाद ये सब प्रक्रियाएँ होगी। हम चाहते हैं कि हम अपने पंचायत को आदर्श पंचायत बनावें, क्योंकि 2017 में मेरे पंचायत का पटना में पंद्रह अथी छब्बीस जनवरी को झांकी निकला था तेलौंच पंचायत के नाम से। हमें बहुत गर्व हुआ कि आज तेलौंच पंचायत का झांकी पटना में चल रहा है छब्बीस जनवरी को गणतंत्र दिवस के अवसर पर। और हम चाहते हैं कि यदि हमें यह पद मिलता है मुखिया का कार्य करने का, तो मैं पुनः अपने माननीय मुख्यमंत्री जी को यहाँ लाएंगे कि ऐसा हम बनाएंगे कि हम आदर्श पंचायत बना करके और अपने पंचायत में फिर से माननीय मुख्यमंत्री जी को लाने का काम करेंगे।
मुखिया जी एक और बात जो बात करते हैं आदर्श पंचायत का तो आदर्श पंचायत में एक बात आती है किसानों और पशुपालकों के सुरक्षा का उनकी विधि व्यवस्था का। आज इस पाँच सालों में किसान को जो पशुपालक को जो क्या पशु शेड मिलने की जो बात आ रही थी तो उसमें कितना सहयोग हो पाया है जनप्रतिनिधियों के द्वारा से पशु शेड निर्माण और पशुपालकों को कितना मदद मिल पाया है इसके बारे में थोड़ा सा बताएँ।
ए बंद कर।
हाँ सर, हम बता देते हैं कि अभी तक जो है इस योजना का पशुपालकों को यह जानकारी ही नहीं पहुँच पाई है कि ये पशु शेड जो है सरकार के द्वारा एक लाख उनचालीस हज़ार की योजनाएँ हैं।
हम्म
हर पशुपालक को इस योजना का लाभ मिलना चाहिए।
हम्म।
और हम बगल के पंचायत में देखते हैं तो हमें कष्ट होता है कि हमारे पंचायत में पशु शेड नहीं बन पाया है, जबकि वह पशु शेड बनने से हमारे जो मनरेगा का कार्य होता है उसका भी जो ग्राफ होता है ऊँचा होता है, क्योंकि उसमें मजदूरी का जो पैसा आता है वह कोई कहीं न कहीं हमारे मजदूर भाई को ही फ़ायदा होता है। तो हम चाहेंगे कि हम अपने पंचायत में यदि हमें पंचायत जनता हमको मौका देती है मुखिया में तो हम चाहेंगे कि प्रत्येक किसान को जो जिनके पास गाय है सबको हम पशु शेड बनवाने का, और उसमें कहीं किसी का मती नहीं है, सिर्फ अपना ज़मीन का कागज़ देना है, खाता खसरा देना है और मुखिया को ही उसका प्रशासनिक स्वीकृति देना है और उस वह घर घर जाके अपना बनावें और जो भी उसका वोचर है लगावें, उनके अकाउंट पर खाता पर पैसा जाता है। रही बात पशु का, पशु के लिए सरकार जो है सामान्य वर्ग से लेकर के अति अति वर्ग के लोगों के लिए पचास परसेंट अनुदान सरकार देती है। गाय पालिए, बकरी पालिए, मछली पालिए, जो भी है। और उसमें जो है अनुसूचित जाति को सेवेंटी फाइव परसेंट है, अति पिछड़ा को भी सेवेंटी फाइव परसेंट है। तो ये करने से क्या होगा कि हमारे यहाँ एक किसान की आय भी बढ़ेगी, दुग्ध उत्पादन बढ़ेगा, तो मेरे पंचायत के लोगों का विकास होगा।
क्या चुनाव चिन्ह है आपका?
मेरा चुनाव चिन्ह बैगन छाप है, क्रमांक संख्या छः है, सबसे नीचे में है। हमारे पंचायत में छः कैंडिडेट हैं, सबसे नीचे में मेरा बैगन छाप है।
जनताओं को ज़्यादा से ज़्यादा मत देने के लिए महिलाओं को क्या कहना चाहेंगे?
महिला के मेरा यही निवेदन है कि आपका युवा कैंडिडेट है, आप ही की बेटी है, गांव की ही बेटी है, ग्राम गढ़िया की बेटी है, यहाँ की बहू हैं, और हम चाहेंगे कि युवा को आगे बढ़ाने का काम करें। शिक्षित उम्मीदवार हैं, पढ़ी लिखी है, बीकॉम ऑनर्स हैं, और उनका पति जो है नौकरी करते हैं, नौकरी छोड़ करके समाज सेवा के लिए बैंक में दिल्ली में नौकरी में थे, समाज सेवा के लिए यहाँ आकर के करना चाह रहे हैं। और हम लोग का जो भी है पूर्वज से ही, उनका भी पूर्वज गढ़िया में विद्यालय देने का काम किया, सवा एकड़ का हॉस्पिटल उनके पूर्वज ने दिया है।
और हम लोग भी, हमारे पूर्वज भी मिडिल स्कूल देने का काम किया है, हॉस्पिटल देने का काम किया, बगल में दस दस कट्ठा ज़मीन हॉस्पिटल को दान दिए हैं। तो समाज सेवा के लिए तो हमारे पूर्वज से ही हैं, हम तो उनको, उनका जो है उसी के पद चिन्हों पर हम चल रहे हैं समाज सेवा के लिए।